Hey guys welcome to MotorCar Gyan. आप में से बहुतों को Honda Monkey 125 के बारे में नहीं पता होगा, जहां ये बाइक जापान, इंग्लैंड, यूरोप और इसके अलावा कई अन्य अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में काफी लोकप्रिय है। जहां हाल ही में कंपनी ने इसका थाईलैंड में नया लाइटनिंग एडिशन वेरिएंट लॉन्च किया है। ये एक एडवांस्ड वेरिएंट है जिसमें एक न्यू कलर स्कीम और अन्य कॉस्मेटिक टचअप्स शामिल हैं। होंडा पूरी दुनिया में कई छोटी बाइक्स और स्कूटर बेचती है, जिनमें से मंकी सबसे अधिक पसंद की जाने वाली काफी बेहतरीन बाइक है। तो आइए जान लेते हैं इसके बारे में काफी डिटेल में। सबसे पहले बात करते हैं इसकी कीमत की। तो अपनी खास प्रोफाइल के साथ Honda Monkey Lightning variant premium price tag के साथ आती है। अगर भारत के हिसाब से इसकी कीमत की बात करूं तो ये लगभग दो लाख उनसठ हजार रुपए की शुरुआती कीमत पर आती है। चलिए अब जान लेते हैं Honda Monkey लाइटनिंग वेरिएंट की खासियत। जहां Honda Monkey लाइटनिंग वेरिएंट का मुख्य आकर्षण चमकदार फिनिश में चमकीले पीले कलर का शेड है। इस बाइक पर पीला शेड लगाने का अनोखा तरीका एक और प्रमुख आकर्षण का केंद्र है। इसको देखकर ऐसा लगता है कि पीले कलर के पीसेस बेतरतीब ढंग से लगाए गए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी बाइक बहुत ही बेहतरीन और अट्रैक्टिव लगती है। मंकी लाइटनिंग एडिशन में USD forks, fuel tank, side panel, swing arm और ट्विन रियर शॉक एब्जॉर्बर पर पीला शेड दिया गया है। साथ ही इस बाइक में क्रोम का भरपूर इस्तेमाल इस बाइक को और भी अट्रैक्टिव बनाता है, जहां फ्रंट और rear fender, headlamp, instrument console, brake और क्लच लीवर, टर्न इंडिकेटर्स और रियर टेल लैंप सभी जगह पर क्रोम इस्तेमाल किया गया है। वहीं इसमें अपडेटेड कुशनी पैटर्न वाली चेकर्ड सीट उपलब्ध है। बात करूं फ्यूल टैंक और साइड पैनल्स की तो इस पर स्टिकरिंग का काम बड़ा ही लाजवाब किया गया है। इनमें एक ऑपोजिट शेड है और ये बाइक के लुक और एक्सपीरियंस को अलग ही लेवल पर ले जाते हैं। अब बात करते हैं Engine Power ट्रेन की, तो Honda Monkey लाइटनिंग वेरिएंट काफी हद तक अन्य Variants के समान ही है, जिसमें मिलता है 125 सीसी पेट्रोल इंजन जो प्रोड्यूस करता है 9.2 बीएचपी की पावर और 11 एनएम का पीक टॉर्क। वहीं इसके मौजूदा वर्जन में 5 स्पीड गियरबॉक्स दिया गया है। बात करूं इससे मिलने वाली Mileage के बारे में तो Monkey 125 Mileage के मामले में अव्वल है, जहां इसमें मिलती है 70.5 किलोमीटर प्रति लीटर की जबरदस्त Mileage. हालांकि इसकी Engine Power के बारे में जानकर मुझे कोई खास एक्साइटमेंट नहीं हुई है, क्योंकि इसकी Engine Power को देखें तो मेरे हिसाब से इसका Price ढाई गुना ज्यादा है। पर यहाँ पर इस बाइक की कीमत इसलिए भी ज्यादा हो जाती है क्योंकि इसमें हर जगह भरपूर क्रोम का इस्तेमाल किया गया है। इसके बावजूद भी अगर ये बाइक इस Price टैग के साथ भारतीय मार्केट में लॉन्च होती है तो ऐसे में ये ग्राहकों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर पाएगी या नहीं।
इस बात पर थोड़ा सा मुझे डाउट है, क्योंकि आज के टाइम में ढाई से तीन लाख के बजट पर एक से बढ़कर एक बाइक्स अवेलेबल हैं। वहीं Honda Monkey में डिस्क ब्रेक्स भी ऑफर की गई हैं, जहां इसके फ्रंट में सिंगल चैनल एबीएस भी ऑफर किया गया है। हालांकि बाइक को देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि इसमें ऑफ रोडिंग ट्रैक क्षमता भी है, जैसा कि उभरे हुए फ्रंट फेंडर और ब्लॉक पैटर्न टायरों से स्पष्ट देखा जा सकता है। अब बात करते हैं इसकी Launch Date के बारे में, तो आने वाले समय में Honda Monkey को भारतीय बाजार में बहुत जल्द लॉन्च कर सकती है। हालांकि कंपनी ने इसकी लॉन्च को लेकर कोई भी आधिकारिक घोषणा नहीं की है, लेकिन खबरों की माने तो कंपनी इसको त्योहारी सीजन में लॉन्च कर सकती है। तो गाइज ये थी बड़ी ही ब्यूटीफुल बाइक के बारे में डिटेल में जानकारी। होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ऑल पे क्लिक करें। तो जय हिंद दोस्तों, have a good day.